मैं एक बार जगनात पूरी गया था, आप भी गए होंगे, तो मैंने मंदिर के महिंत को पूछा, कि ये भगवान का प्रसाद माने वहाँ दाल और चावल मिलता है प्रसाद के रूप में, वो मिट्टी की हांडी में क्यों बनाते हैं, तो उसने एक ही वाकिय कहा, मिट्टी प मिट्टी पूरा जहीं पना है, हम जब मरते हैं और शरीर को जला देते हैं, तो 20 ग्राम मिट्टी में बदल जाता है पूरा शरीर, और इस राख का मैंने विशलेशन करवाया एक लेबरेटरी में, तो उसमें केल्शियम निकलता है, फॉसी तो है आईरन निकलता है जिंक निकलता है सल्फर निकलता है अठारे माइक्रो न्यूट्रियंट्स निकलते हैं मरे हुए आदमी की राक में यह सब वही माइक्रो न्यूट्रियंट्स है जो मिट्टी में है तो महिंत कहता है कि मिट्टी पवित्र है इसलिए हम मिट्टी के बरतन में ही दाल पकाते हैं भगवान को पवित्र चीज ही देते हैं अब अब वित्र चीज भगवान को नहीं दे सकते वो बहुत वैज्यानिक स्टेट्मेंट है बस इतना ही है कि वो उसको एक्स्प्लेइन नहीं कर सकता अच्छा मैं वो दाल ले आया और भुवनेश्वर लेके गया पूरी से भुवनेश्वर भुवनेश्वर में CSIR का एक लेबोरेटरी है Council of Science and Industrial Research का लेबोरेटरी है जिसको Reasonable Research लेबोरेटरी कहते है तो वहां ले गया कुछ वैग्यानिकों से का ये दाल है उन्होंने का हाँ हाँ ये पुरी की दाल है मैं इसका विशलेशन करना है इस दाल में क्या है तो उन्होंने का हमरे पास पूरे इंस्ट्रूमेंट नहीं ह हमरे पास जो जो चाहिए वो नहीं है आप दिल्ली ले जाओ तो बहतर है तो मैंने का दिल्ली ले गया तो खराब तो नहीं होगी उन्होंने का नहीं होगी क्योंकि ये मिट्टी में बनी है तो पहली बार मुझे समझ में आया मिट्टी में बनी है तो खराब नहीं होगी त दाल में एक भी माइक्रो न्यूट्रियंट कम नहीं हुआ, पकाने के बाद भी, तो प्रेशर कुकर की दाल को जब उन्हों ने रिसर्च करके देखा, तो उन्होंने का इसमें माइक्रो न्यूट्रियंट्स बहुत ही कम है, मैं पूछा परसेंटेज वाइस बता दो तो उन्होंने का अगर अरहर की दाल को मिट्टी की हाड़ी में पकाओ और सो प्रतिशत माइक्रो न्यूट्रियंट्स है तो कुकर में पकाने में तेरे प्रतिशत ही बचते हैं 87 प्रतिशत नश्ट हो गए मैं पूछा कैसे नश्ट हुए तो उन्होंने का ये जो प्रेशर पड़ा है उपर से और इसने दाल को पकने नहीं दिया तोड़ दिया मॉलिक्यूल्स टूट गए है तो दाल तो बिखर गई है पकी नहीं है बिखर गई है सौफ्ट हो गई है तो खाने में हमको ऐसा लग रहा है कि ये पका हुआ खा रहे है लेकिन वास्तम में वो नहीं है पके हुए से मतलब ये होता है कि जो माइक्रो निूट्रियंट्स आपको कच्चे रूप में शरीर को उप्योग नहीं आते उनको आप उप्योगी बना ले इसको पका हुआ कहते हैं आयरुवेद में तो उन्होंने कहा कि ये मिट्टी की हांडी की दाल बहुत बहुत क्वालिटी में उंची है बशरते की आपके प्रेशर को करकी और दूसरी बात तो आप सभी जानते हैं वो मुझे सिर्फ रिपीट करनी है कि मिट्टी की हांडी की बनाई हुई दाल को खा लीजिये तो जो उसका स्वाद है वो जिंदगी पर नहीं भूलेंगा इसका मतलब क्या है भारत में चिकित्सा का और शास्त्र पाक कला का ऐसा विज्यान विक्सित हुआ है जहां क्वालिटी भी मेंटेन रहेगी और स्वाद भी मेंटेन रहेगा तब मैंने गाओं गाओं घूमता रहता हूँ तो पूछना शुरू किया तो बोलते हैं लोग कि ज़्यादा नहीं 30-40 साल पहले सब घर में मिट्टी की हांडी की दाल थी मेरी दादी को पूछा तो दादी कहती है कि हम तो जिंदकी पर मिट्टी की दाली खाते रहे तब मेरे समझ में आया कि मेरी दादी को डाइबिटीज क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसको गुटने का दर्द क्यों नहीं हुआ तब मुझे समझ में आया उसके 32 दाथ मरने के दिन तक सुरक्षत थे क्योंकि हमने उसका अंतिम संसकार किया अगले दिन जब राखी लेने गए तो सारे दाथ उसके 32 के 32 निकले तब मेरे समझ में आया कि 94 साल की उमर तक मरते समय चश्मा क्यों नहीं लगा उसकी आँखों पे और जीवन के आखरी दिन तक अपने कपड़े खुद अपने हाथ से धोते हुए मरी थी ये कारण है कि शरीर को आवश्यक माइक्रो नूट्रियंट्स की पूरती अगर नियमित रूप से होती रहे तो आपका शरीर ज्यादा दिनों तक बिना किसी दूसरे की मदद के काम करता है तो माइक्रो नूट्रियंट्स पूरा सप्लाई मिला दाल में जो खाई थी उसने मिट्टी की हांडी में पका पका के और ना सिर्फ दाल पकाती थी वो मिट्टी की हांडी में बलकि दूद भी मिट्टी की हांडी में पकाती थी घी भी मिट्टी की हांडी से ही निकालती थी दही का मठा भी मिट्टी की हांडी में ही बनता थी अब मेरे समझ में आया कि हजारों साल से मिट्टी के बरतन क्यों इस देश में आये हम भी अलुमिनियम बना सकते थे हिंदुस्तान में बॉक्साइट के खजाने भरे पड़े हैं करनाटक बहुत बड़ा भंडार तमिल नाडू आंधर प्रदेश बॉक्साइट के बड़े भं जारों साल से दे रहे हमारे स्वास्ता की रख्षा करने के लिए हमने उनको नीची जाती बना दिया हम कैसे मूर्ख लोग यह उचा नीचा हमने डाल दिया इस देश में इसी ने देश का सत्यानाश कर दिया अगर प्रेशर कुकर की कमपनी जो बना रही है प्रेशर कुकर वो उचा आदमी है तो यह कुमार नीचा कैसे हो गया जो सबसे बड़ा वेग्यानिक काम कर रहा है मिट्टी के बरतन बना बना कर आपके माइक्रो न्यूट्रियंट्स को आपके सुक्ष्म पोशक तत्तों को कम नहीं होने देने के लिए मिट्टी का सेलेक्शन करता है वो आपको मालूम है हर एक मिट्टी से बरतन नहीं बनते एक खास तरह की मिट्टी है वही बरतन बनाने मे इसलिए हांडी इस से बनाओ और इसमें कैलिशियम मै tackling बनाओ ये तो बहुत बहुत बारीक और विग्यान का काम है ये सब कुमार कर रहे हैं हजारों साल से कर रहे हैं बिनकिसी यूनिवरिसिटी में पढ़े हुए कर रहे हैं तो हमें तो बंदन करना चाहिए, उनके सामने नतमस्तक होना चाहिए, कितने महान लोग हैं, दुरुभाग इसे सरकार की कैटेगरी में, वो बैकवर्ड क्लास में आते हैं, और सबसे मज़े की बात कि ये हांटी जब खतम होगी, बने इसकी लाइफ पूरी हो जाएगी, तो फिर वोई मिट्टी से हांटी बन जाएगी, दुनिया में ऐसी कोई वस्तू नहीं है, प्रेशर कुकर के बारे में तो नहीं कह सकते हैं, बायो डिग्रेडिबल है, तो आप भी कर लीजए ये काम, प्रेशर कुकर निकाली है, मिट्टी के हांटी ले आईए, तो आप हमारे यहां एक मैटल बनता है, जिसको आप लोग कहते हैं, एलॉय है, कांसा, तीसरा सबसे अच्छा माना जाता है, पीतल, अब ये कांसे और पीतल में भी हमने काम कर लिया, कि अरहर की दाल को कांसे के बरतन में पकाएं, तो उसके सिर्फ तीन प्रतिशत माइक्रो न्यू कर में बनाएं, तो सिर्फ साथ प्रतिशत बचते हैं, वाकी खतम होते हैं, अब आप तै कर लीजिए, आपको लाइफ में क्वालिटी चाहिए, तो आपको मिट्टी की हाड़ी की तरफ ही जाना पड़ेगा, माने भारत की तरफ वापस लोटना पड़ेगा, इंडिया से, अभी हम हैं इंडिया में, जो बनाया अंग्रेजों ने, या बना दिया अम्री कियों ने, इस इंडिया से निकल के भारत की यात्रा करनी पड़ेगी, और मैंने पिछले एक दो वर्षों में ये बातें गाओं गाओं में कहना शुरू किया है, तो इसका परिणाम पता है क् कि कुमारों की इज़त बढ़ गई है गाओं में, और मैं मानता हूं कि मेरे व्याख्यान की अगर कोई सार्थकता है तो वो ये कि कुमारों की इज़त इतनी बढ़ जाए, कि वो पंडितों के बरावर आ जाएं, क्योंकि वो किसी से नीचे नहीं है, क्योंकि वो किसी से छो आपको मैं कोई दवा नहीं दूँगा, तो कहने लगे फिर बीमारी कैसे ठीक होगी, मैंने का एक ही काम करो, मिट्टी की दाल खाना शुरू करो, मिट्टी की हाडी में रख्के होई दाल खाना शुरू करो, चावल खाना है तो मिट्टी की हाडी का, कहने लगे राजी बही कौन करेगा ये सब मैंने का आपकी बीवी करेगी या आप करोगे अगर जिन्दगी चाहिए तो जग मार के आप करोगे नहीं तो अमरीका जाओ, कनाडा जाओ, जर्मनी जाओ लाखों रुपए खर्च करो, फिर भी जग मार के वापस आओ तो मेरे पास कुछ डाइविटीज के क्रोनिक पेशेंट हैं, बहुत क्रोनिक जिनका शुगर यूनिट चारसो असी के ऊपर है ऐसे सौ से जादा पेशेंट वो आठ से नौ महिना हो गया नियमित रूप से मिट्टी की दाल और मिट्टी का चावल मने हांडी की दाल और हांडी का चावल, हांडी की खिचुडी नियमित रूप से खा रहे हैं और अब तो उन्होंने मिट्टी का तवा भी ले आया injection के बिना किसी टॉनिक के और हुमिविदी की कोई दवा नहीं दी मैंने उनको कुछ लोगों को ज़्यादा परेशानते दवा भी दो दवा भी दो उनको प्लैसीबो दे दिया प्लैसीबो समझते हैं खाली गोली दवा नहीं डाली तो पेशेंट को लग रहा है कि मैं दवा खा रहा हूँ दवा खा के अच्छा हो रहा हूँ मुझे मालूम है कि वो कोई दवा नहीं है वो प्लैसीबो है वो अच्छा हो रहा है उस मिट्टी की दाल खा के मिट्टी का चावल खा के मिट्टी की खिचड़ी खा के